हे गाइस, यहाँ पर ना सिद्धार्थ ना किचन में होता है, अपने लिए चाय ले रहा होता है और सना एक सोफे पे लेटी होती है और दूसरे सोफे पर रश्मि बैठी होती है और मधुरिमा और विशाल जेल में होते हैं और सना अपने पापा के बारे में बता रही होती है कि सना कहती है, बापू मेरा कहता है यहाँ बड़ा गंद रखते हो तुम। सिद्ध कहता है तुमने बोला नहीं। सिद्धार्थ अपने बाजू में भी रखता है गंद। सना कहती है तूने बोल दिया मुझे भी गटर राज, वाह सिद्धार्थ तेरे से यही उम्मीद थी मुझे, तू गटर ही बोल सकता है लड़कियों को। सिद्धार्थ पॉइंट रश्मि की तरफ करता है क्योंकि एक सोफ़ा पर रश्मि बैठी होती है। फिर रश्मि वो देख लेती है। रश्मि कहती है क्यों करता है, मज़े आते हैं ना तुझे। सिद्ध कहता है उसको बोला ना, तू लुक काहे को दे रही है, तू क्यों हर्ट हो रही है, तेरे अंदर सना की आत्मा आ गई है। रश्मि कहती है जेलस फील नहीं हो रही हूँ मैं, जेन्युइनली लगा हर्ट हो रही हूँ। सिद्ध कहता है जेलस हो रही है तू, समझी ना, क्योंकि मैंने तेरा टैग किसी और को कैसे दे दिया। सिद्ध हंसता है और सना कहती है जेलस मतलब। आरती कहती है अभी इसने तेरे को ना देख अब टोंट मारा है जेलस का। सना कहती है हाँ जेलस का टोंट मार रही है देख। सिद्धार्थ कहता है अरे वो वही कर सकती है। सना कहती है ये बड़ी कमीनी है बड़ी। रश्मि कहती है वो गंद बोल रहा है। फिर सिद्धार्थ कहता है गंद मैंने नहीं बोला, गंद उसने बोला। रश्मि कहती है अपने बाजू में भी गंद रखता है। सिद्ध कहता है तो ये मेरे बाजू में सना होती है और तू मेरे बाजू के बिस्तर पर होती है। रश्मि कहती है अच्छा ज़्यादा होशियार बन रहा है, ऐसे कैसे बोला तूने। सना कहती है तू मुझे क्या बोल रही है जेलस। रश्मि कहती है ऐसे कैसे बोला, सिद्धार्थ से कहती है तूने। सिद्धार्थ कहता है मैंने ऐसे बोला, ऐसे इशारे करके बोलता है ऐसे। रश्मि कहती है वो मैनिपुलेट करता है ना चीज़ें, जैसे जेलस को तुझे हर्ट करने को बोला। सिद्धार्थ कहता है यार मैं ये बंद कर रहा हूँ, गैस कह रहा होता है क्योंकि वो चाय ले रहा होता है अपनी, वो कह रहा होता है गैस मैं बंद कर रहा हूँ अभी। सना कहती है यार उसकी सोच ही गंदी है। सिद्धार्थ कहता है इसकी ना मैंने तो पहले ही बोला था। सना कहती है तेरी। सिद्ध कहता है मेरी क्यों बेबी, मैं तो पूरे टाइम तेरे बारे में ही सोचता रहता हूँ। सिद्धार्थ एक चम्मच धोने जाता है। सना कहती है baby I love you for this, पुट्टू सारे बर्तन कर दे पुट्टू, हाँ मेरा बच्चा नन्ना बच्चा सारे बर्तन कर दे। सिद्ध कहता है मैं तो हमेशा तेरे बारे में ही सोचता रहता हूँ, तूने ये अनुमान कैसे लगाया कि मेरी सोच गंद है। हाँ। सना कहती है कितना प्यारा लग रहा था उधर खड़े होके, एक चम्मच धो के आ जाता है यार, थोड़ी सी हिम्मत मारो। विशाल और मधुरिमा से कहती है।
निकल कर करो अपना काम, फिर आओ जेल में। सुबह के लिए जेल तो अच्छी है तेरे लिए, नो ब्रेकफास्ट बर्तन। मधुरमा कहती है हाँ पर कल आधे दिन से शुरू किया था ना, अंदर पता नहीं चला इतना, आज पूरा दिन रहना पड़ेगा। अभी अंदर बैंड बजेगी। सना कहती है मारो और चप्पलें पेन मारो एक दूसरे को, सर ही फोड़ दो इस बार तो। सिद्ध कहता है अरे सच हो गई वो बात, वो सोल्जर की आप एक लेजेंडरी काम करके जाओगे। सिद्ध हंसता है और विशाल को कहता है विशाल कांग्रेट्स। और ये सीन यहीं पर ख़त्म हो जाता है। आपको कैसा लगा ये सीन आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। Thank you so much for watching my video.